Welcome to all in today's discussion. Now देखिए, आज के डिस्कशन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द स्ट्रॉन्टियम। स्ट्रॉन्टियम यानी कि एक fancy bear इसका दूसरा नाम है और एक साइबर एस्पियोनेज ग्रुप है। कहाँ का है ये ग्रुप? ये है रशिया का ग्रुप। और जनरली जितने भी, चाहे यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो, नीदरलैंड में कोई अटैक करना हो, साइबर अटैक करना हो, इवन अफगानिस्तान में तालिबान का सपोर्ट करना हो, यूएस के नाटो फोर्स को अटैक करना हो, तो स्ट्रॉन्टियम ग्रुप सबसे ज़्यादा एक्टिव रहता है। इस ग्रुप के बारे में बहुत सारी दूसरी चीज़ें हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बारे में आप डिस्कस करोगे, माइक्रोसॉफ्ट ने इस रशियन जो ग्रुप है स्ट्रॉन्टियम, ए के ए इसे fancy bear भी कहते हैं, इसको बैन कर दिया गया। माइक्रोसॉफ्ट ने यह कहा कि ये लोकल कंप्यूटर को हैक कर लेता है। इवन यूक्रेनियन, जब रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है तो जो ईस्ट यूक्रेन है वहां के मीडिया ऑर्गेनाइजेशन पे इसने अटैक किया, जो वहां के कंप्यूटर्स हैं उसको हैक किया गया बहुत सारे मेलवेयर टूल्स की हेल्प से। साथ ही साथ बहुत सारे जो न्यूज़पेपर हैं उन्होंने कवर किया। Microsoft says it disrupted attempted hacks by Russian spies. अब बात क्या है कि ये रशिया का एक ग्रुप है क्या? ये एक रशिया का ग्रुप है क्या? अगर मैं इसमें एक्सप्लेन करूं आपको, देखिए रशिया की जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, सबसे पहले याद रखना एक मिलिट्री विंग है, जैसे इंडिया की होती है, पाकिस्तान की होती है, तो वैसे ही रशिया की एक इंटेलिजेंस विंग है, मिलिट्री इंटेलिजेंस विंग, और इसी ने ही रिक्रूट किया है इस किसको, स्ट्रॉन्टियम ग्रुप को, और इसे आप कह सकते हैं fancy bear ग्रुप, राइट। चलिए इसके बारे में डिटेल में जानेंगे, आ, क्या ये ग्रुप है, कैसे ये काम करता है fancy bear ग्रुप। और माना जाता है कि जो ये ग्रुप है वो अपनी पहचान नहीं छुपाता है, ठीक है। कहीं पर भी आप जाओगे, इवन आप नेट में सर्च करोगे तो ये ग्रुप ईजिली आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए, ठीक है, रशिया की इंटेलिजेंस विंग है। इसके साथ साथ जो ग्रुप हैं वो डायरेक्टली आपको देखने को मिलेंगे। ये वीडियो आपको बहुत बार देखने को मिलेगी। तो रशिया की जी are you military intelligence है और इसी की एक विंग है क्या, स्ट्रॉन्टियम या fancy bear. तो समझ में आ गया। तो बहुत सिंपल सी चीज है, रशिया की मिलिट्री इंटेलिजेंस है जी आर यू और इसके अंदर काम करती है स्ट्रॉन्टियम ग्रुप। स्ट्रॉन्टियम ग्रुप एक स्पेनियोज ग्रुप है जो जासूसी करता है। जासूसी किस में? जासूसी करता है जो दूसरे कंट्रीज के पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन को चुराने में, डिफेंस की इंफॉर्मेशन चुराने में, और ये ये कैसे करता है? साइबर अटैक की हेल्प से। तो चलिए इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में एनालिसिस जानेंगे, कैसे ये जो ग्रुप है अभी एक्टिव है और रशिया यूक्रेन वॉर पे ये रिस्पॉन्सिबल है, यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में जो कैंपेनिंग में साइबर अटैक की है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो दूसरे अफगानिस्तान में जो नाटो की फोर्सेस हैं उन पर भी अटैक करवाने में ये बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। इस ग्रुप के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं कि ये ग्रुप काम कैसे करता है। देखिए इस ग्रुप का नाम है स्ट्रॉन्टियम ग्रुप।
और इसे fancy bear भी आप कहते हैं। ये एक highly active cyber espionage group है। कहां पर है यार ये एक्टिव? ये है रशिया में एक्टिव। और रशिया में बैठे बैठे वो दूसरे कंट्री के जितने भी पॉलिटिकल और डिफेंस रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो चुरा लेता है। साथ ही साथ इसकी दूसरी बात यह है कि अपनी पहचान नहीं छुपाता ये। जितने भी अगर आप इसके इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स देखेंगे, स्पाई देखेंगे, उनकी पहचान पूरी नोन है, हर जगह आपको ये देखने को मिल जाएंगे। अब ये किससे कनेक्टेड है ऑलरेडी मैंने बता दिया, रशिया की जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, ठीक है, उनकी मेन मिलिट्री इंटेलिजेंस विंग है, ठीक है। जीआरयू की ये यूनिट है, इसको दो सौ इकसठ पैंसठ कहते हैं, इसको ही fancy bear का ग्रुप है ये, ठीक है। यही ग्रुप है स्पाई ग्रुप जो साइबर अटैक करता है। बहुत सारे दूसरे तरीके से जैसे फिशिंग वगैरह। फिशिंग होती क्या है मैं इसको भी डिटेल में आपको बताता हूं। फिशिंग में किसी एक कंप्यूटर को कैसे हैक किया जा सकता है, देखो यहां पर से जो अटैकर है, यानी कि ये fancy bear वाला अटैकर बैठा है अपने घर पे, ठीक है। अब वो क्या करेगा, एक ईमेल सेंड करेगा विक्टिम को, ठीक है। fancy bear वाला जो अटैकर है एक ईमेल सेंड करेगा विक्टिम को, विक्टिम इस ईमेल में क्लिक, क्लिक करेगा। अब माना जाएगा कि ये विक्टिम क्लिक करेगा और इसको सबसे पहले एक इंटरफेस दिखाई देगा, जैसे एक फेसबुक का होता है, फेसबुक में होता ना लॉगिन और यहां पर पासवर्ड। तो विक्टिम देखेगा कि यार ये तो फेसबुक का इंटरफेस है, बट एक्चुअल में ये फेसबुक का इंटरफेस नहीं होगा। इसी को कहते हैं फिशिंग साइट। अब जैसे ही ये लॉगिन कर लेता है, उसको तो लगेगा, इस विक्टिम को लगेगा ये फेसबुक का इंटरफेस है, ये मुझसे लॉगिन मांग रहा है, बट इस अटैक में जो अटैकर होता है वो विक्टिम के क्रेडेंशियल पूरे चुरा लेता है। Attacker uses victim credential to access a website, और उसके बाद विक्टिम का कंप्यूटर, लोकल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन सभी चीज हैक हो जाती हैं, राइट। चलिए जान लेते हैं इसके बारे में, स्ट्रोंटियम के बारे में और थोड़ा सा जानते हैं। स्ट्रोंटियम अगर आपसे पूछा जाए कि इसको दूसरा नाम क्या कहते हैं, स्ट्रोंटियम को आप fancy bear कहते हैं, जार टीम कहते हैं, पॉन स्ट्रॉम कहते हैं, सोफैकेसी कहते हैं, और इसको एडवांस परसिस्टेंट थ्रेट भी बोला जाता है। इस ग्रुप को बहुत सारे नामों से जाना जाता है। इसे जनरली APT 28, ओके, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि with respect to recent term APT, बहुत बार न्यूज में देखा गया, ये APT 28 है क्या? आप कहोगे एक स्पेनिश ग्रुप है, एक स्पाई ग्रुप है, कहाँ का? रशिया का, ठीक है। It is one of the most active APT group and has been operating since at least mid 2000, 2000 से काम कर रहा है और पूरे अपने काम क्या चलाता है, साइबर स्पाई वाला काम चलाता है। बहुत सारे दूसरे तरीके हैं जैसे एक्स टनल का यूज करता है, एक्स एजेंट का यूज करता है, गेम फिश का यूज करता है, ये टूल्स हैं। जनरली इन टूल्स की मदद से जो ये ग्रुप क्या करता है, ये ग्रुप आपके, जो माउस मूवमेंट है, जैसे अभी मैं ये मूवमेंट कर रहा हूं ना, माउस का मूवमेंट, इसको भी ट्रैक कर लेता है। की स्ट्रोक को, लोकल पासवर्ड को ये ट्रैक कर लेता है, यूएसबी ड्राइव्स को हैक कर लेता है। ये ग्रुप इतना ज्यादा एक्टिव है, राइट। और ऐसा ये इंफॉर्मेशन किसने दी? ऐसी इंफॉर्मेशन दी है United Kingdom National Cyber Security Centre. इसके अकॉर्डिंग ये ग्रुप इवन आपके माउस मूवमेंट को भी कैप्चर करता है। तो सोचो, मीडिया ऑर्गेनाइजेशन कुछ नहीं है, तो अलग-अलग देशों में इस ग्रुप का मेंशन है। सिमिलरली रशिया का जो fancy bear hackers हैं, पाया गया कि जो यूएस की कैंपेनिंग है, 2016 का इलेक्शन मान लो या 2020 का इलेक्शन मान लो, यूएसए में जो cyber group, spy group Fancy Bear बहुत ज़्यादा एक्टिव था। जर्मनी में बहुत सारी दूसरी चीज़ों में ये आपको ग्रुप देखने को मिलेंगे। अब ये ग्रुप ऐसे भी देखने को मिलते हैं। और साथ ही साथ इस ग्रुप के बारे में एक और चीज़ मैं एक्सप्लेन कर देता हूं कि अभी जो रशिया और यूक्रेन का वॉर है, उसमें जो ईस्ट यूक्रेन, वहां पर देखिए ईस्ट यूक्रेन में जितने भी ऑफिशियल्स हैं, प्रो रशियन वहां पर लोग हैं, और जितने भी यूक्रेनियन के ऑफिशियल्स हैं, जितने भी वो डिफेंस वाले इंफॉर्मेशन है, पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन है, ड्यूरिंग रशिया यूक्रेन वॉर भी इस ग्रुप ने चुराई है, राइट। तो इतना ज़्यादा ये एक्टिव ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हम बात कर लेते हैं जी आर यू क्या है। यार जी आर यू का मतलब होता है, रशिया में नाम है इसका जनरल नोगोस्ताबा, ठीक है। अब ये ग्रुप ऐसा नहीं था, ये एक मिलिट्री विंग है, रशिया की एक मिलिट्री विंग है। जनरली जब रशियन रेवोल्यूशन चल रहा था 1917 में, तब जी आर यू बनाया गया था। पहले इसका नाम जी आर यू नहीं हुआ करता था, इसका नाम जी यू हुआ करता था। बाद में धीरे धीरे 1991 में इसके बाद इसको जी आर यू किया गया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर चला, जो जर्मनी और उसके एलाई थे उसके बारे में जो एक एक्सट्रीम सीक्रेट लिंक होते हैं वो गैदर किए जी आर यू टीम ने। During the cold war one of its notable early success was to penetrate Britain atom bomb programme. यहां पर देखने को मिला कि जब कोल्ड वॉर चल रहा था तो ब्रिटेन का जो एटम बॉम्ब प्रोग्राम है इसके बारे में भी जी आर यू, ये एक मिलिट्री विंग है, उसने भी इंफॉर्मेशन चुराई। साथ ही साथ whose mission is to conduct reconnaissance sabotage in Soviet times, they were active in conflict zones around the world and spearheaded the invasion of Afghanistan in 1979. अभी हाल ही में आप सबको पता है अफगानिस्तान में कब्जा किया है तालिबान ने, और यहां पर इस ग्रुप ने जो तालिबान को काउंटर करने के लिए नाटो यूएस फोर्सेस भेजी थी, उस पर भी अटैक कराने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है जीआरयू टीम। ठीक है, कौन सी टीम है? जीआरयू टीम इसके लिए रिस्पॉन्सिबल देखने को मिलेगी। तो आई थिंक मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे चुका हूं अबाउट द जीआरयू, और ये रशिया यूक्रेन वॉर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल देखने को मिलते हैं। ठीक है, इवन डेनमार्क की सरकार ये कहती है कि Danish defence hacked by Russian cyber spies. इन सब के पीछे एक ही ग्रुप है, fancy bear या ए टी पी ट्वेंटी एट। तो आपको इस पूरी न्यूज़ से क्या जानना है कि with respect to the term A T P twenty eight या fancy bear, fancy bear ये क्या है, आपको डायरेक्टली पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि क्या ये एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, क्या एक साइबर एस्पियोनेज ग्रुप का नाम है, तो आंसर हो जाएगा साइबर एस्पियोनेज ग्रुप का नाम है। तो आपको इसी के बारे में जानना था about the fancy bear group. ये एक हैकिंग टीम है, जीआरयू के साथ मिली हुई है। बहुत सारे जर्मनी में कोल्ड वॉर के टाइम में, रशिया के जब यूएसए के इलेक्शन चल रहे थे उस पर ये रिस्पॉन्सिबल थी। आई थिंक आपको ये वीडियो पूरी क्लियर हो गई होगी और जो मैं बताना चाहता हूँ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आप चाहते हैं जितने भी जो ये PDF हैं फ्री में एक्सेस करना, तो आप बहुत सिंपल सा काम कर सकते हैं। आपको जाना है टेलीग्राम में और टेलीग्राम में सर्च करना है बहुत सिंपल सी चीज़, at the rate Pankaj Bohra official. आप इस ग्रुप को सर्च करेंगे, आपको ये सारी PDF तो मिलेगी, साथ ही साथ जो न्यूज़पेपर के नोट्स होते हैं, फ्री नोट्स, ठीक है, जिसमें कोट होगा, जिसमें एमसीक्यू होंगे, वो भी आपको फ्री में मिल जाएंगे। तो इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए और यहीं पर आपको डिटेल में सभी PDF आपको मिलते रहेंगे। आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.